हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि स्टैक क्या होती है और उसे कैसे यूज़ करते हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि List view और Listview.builder क्या होता है, उसे कैसे यूज़ करते हैं। उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। चलिए तो अब देखते हैं कि List view क्या होता है, पर उससे पहले हम ये समझते हैं कि List view हम क्यों यूज़ करते हैं। अगर आपको याद हो तो कॉलम वाली वीडियो में लास्ट में एक एरर क्रिएट हुई थी। वो एरर क्या थी? बॉटम ओवरफ्लो एरर। इस एरर का मतलब क्या है? जितना स्पेस हमारा कॉलम widget के पास था, हमने उसके चिल्ड्रन को उससे ज़्यादा स्पेस दे दिया था, तभी वो एरर आ रही थी। तो यहाँ पे पहले हम वो एरर क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम देखेंगे कि List view कैसे यूज़ करते हैं। तो ये देखिए, आपको नीचे ये ओवरफ्लो एरर मिल गई है। तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि हमने जितना भी एरिया कॉलम widget को दिया है उससे ज़्यादा हमने उसके चिल्ड्रन widgets को दे दिया, तो इसीलिए एरर आ रही है। अब इस एरर को रिमूव करने के लिए हम एक काम तो ये कर सकते हैं कि हम कॉलम widget को एक widget से रैप करें जो कि है सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू। पहले मैं इसको रैप करता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि इसका यूज़ क्या है। रैप विद widget, और यहाँ हम लिखेंगे सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू। ये देखिए, अब होगा क्या, ये जो हमारा पूरा एरिया है ये स्क्रोलेबल बन जाएगा। अब हम देखिए इसको स्क्रॉल करके दिखाते हैं आपको। ये देखिए, अब हम इसको स्क्रॉल कर सकते हैं। तो हमारी जो नीचे एरर आ रही थी उसको रिमूव करने के लिए हमने इस एरिया को पूरा स्क्रोलिंग बना दिया है। तो अगर हमको ये सेम इफेक्ट बनाना है तो हम डायरेक्ट List view का यूज कर सकते हैं, उसके अंदर ये चिल्ड्रन प्लेस करके। हमें सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी वहाँ पे, इसीलिए हम यूज़ करते हैं List view. तो पहले इसके चिल्ड्रन को करते हैं कट, और यहाँ पे सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू करते हैं रिमूव, और यहाँ पे हम डायरेक्ट लिखेंगे List view, और उसके चिल्ड्रन में हम ये अपना प्लेस कर देंगे जो वहाँ पे कंटेनर थे, चिल्ड्रन, और ये लिस्ट में आएगा यहाँ पे। देखिए अब हम इसे करते हैं पेस्ट। अब इसको सेव करेंगे तो सेम इफेक्ट हमको देखने को मिलेगा, पर यहाँ पे बाय डिफॉल्ट होता क्या है, जो कंटेनर होता है उसकी विड्थ मैक्सिमम हो जाती है। अब ये देखिए हम इसको स्क्रॉल कर सकते हैं, तो इसीलिए हम यूज करते हैं List view. अब हम देखते हैं कि Listview Builder क्या होता है, पर उससे पहले हम ये समझते हैं कि हम Listview Builder use क्यों करते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपके पास यहाँ पे तो अभी हमने सिर्फ तीन कंटेनर शो कराए हैं, लेकिन अगर आपको यहाँ पे तीन की जगह थर्टी या हंड्रेड कंटेनर शो कराने होते तो अब ऐसा तो नहीं होता कि हम हर एक कंटेनर यहाँ पे बार बार बनाने बैठेंगे।
तो इसी फंक्शनैलिटी को इंप्लीमेंट करने के लिए हम यूज़ करते हैं Listview.builder। अब उसमें होता क्या है, हमको पास करना होता है कि आपको कितनी कॉपीज बनानी है और आपको क्या आइटम बनाना है। बस ये दो चीज़ें आप उसके अंदर पास कर दो, ये उसकी मेजर प्रॉपर्टी होती है और उसके बाद वो उतनी कॉपीज आपको बना के दे देगा। तो चलिए पहले इस List view को रिमूव करते हैं और यहाँ यूज़ करते हैं Listview.builder। तो आप ये लिखोगे List view, फिर लिखोगे डॉट Builder. तो ये देखिए इसमें आइटम Builder, इसका मतलब ये है कि आपको यूआई पार्ट में शो क्या कराना है। उससे पहले हम ये देखते हैं कि हमें कितना शो कराना है, वो आता है आइटम काउंट में। तो यहाँ पे आप काउंट स्पेसिफाई कर दीजिए, मान लीजिए हम यहाँ पे फाइव डाल देते हैं, मतलब हमें फाइव कॉपीज चाहिए। अब आइटम Builder, इसके अंदर ये एक टाइप का फंक्शन होता है। फंक्शन क्या होते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, अगर आपको आइडिया नहीं है तो कोई इशू नहीं है। यहाँ पे बस आप ये देख लीजिए कि इसको यूज़ कैसे करते हैं। आने वाली वीडियोस में हम इनको कवर करेंगे। तो जो आपने सर्कुलर ब्रैकेट लगाए हैं इसके अंदर आप लिखोगे कॉन्टेक्स्ट, उसके बाद आप लिखोगे यहाँ पे इंडेक्स, और उसके बाद इसके अंदर आपको यहाँ पे रिटर्न करना है। अब रिटर्न क्या करना है, जैसा यूआई आप दिखाना चाहते हो वो आपको रिटर्न करना है। तो यहाँ पे मान लीजिए हम कंटेनर दिखाना चाहते हैं। अब यहाँ पे मैं पहले कंटेनर बना देता हूँ, हाइट थ्री हंड्रेड और इसकी विड्थ देते हैं टू हंड्रेड और इसको कलर देते हैं colours dot orange, colours dot orange, और इसको मार्जिन देते हैं, वरना सारे कंटेनर एक साथ आपको शो होंगे तो हम ये पता नहीं लगा पाएंगे कि कहाँ से शुरू हो रहा है और कहाँ पे ख़त्म हो रहा है। देखिए अभी से हम करते हैं सेव। तो ये देखिए आपके पास पांच कॉपीज बन गई हैं। मैं आपको स्क्रॉल करके दिखाता हूँ, ये देखिए। तो अब ऐसा तो है नहीं कि हमने हर एक कंटेनर अलग अलग बनाया, तो हमको पांच कंटेनर चाहिए थे, तो हमने List view builder के अंदर आइटम काउंट अपना डिफाइन कर दिया और आइटम Builder के अंदर हमें जो चाहिए था वो डिफाइन कर दिया, तो हमको उतनी कॉपीज इसकी मिल गई। तो अब मैं आपको यहाँ पे जो इंडेक्स वाली प्रॉपर्टी है इसको बता देता हूँ। देखिए इंडेक्स क्या करता है, जब आपकी पहली कॉपी बनाएगा तो आपको एक इंडेक्स बता देगा, जब आपकी दूसरी कॉपी बताएगा तो आपको इंडेक्स बताएगा। एक तरीके से आप ये मान लीजिए जैसे हमारे नोटबुक में पेजेस होते हैं, वो पेजेस तो सारे सिमिलर है, लेकिन वो पेज कौन से नंबर पे है वो डिफरेंट डिफरेंट है। तो एक तरीके से इंडेक्स वही काम कर रहा है। तो देखिए हम पहले कंटेनर के चाइल्ड में एक टेक्स्ट बनाते हैं और उसमें इंडेक्स लिख देते हैं, तो आपको यहाँ पे शो होगा कि इंडेक्स की वैल्यू बार बार इंक्रीज हो रही है। तो ये देखिए जो हमारा इंडेक्स है वो जीरो से स्टार्ट होता है और जितने भी हमने कॉपीज बनाने को बोली है उससे एक कम तक जाता है। तो यहाँ पे लास्ट इंडेक्स हमारा फोर जाएगा, लेकिन हमारे यहाँ पे टोटल जो कॉपीज बनी है वो टोटल फाइव बनी है, ये देखिए। चलिए तो ये List view builder की कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज थी, और भी प्रॉपर्टीज हैं उनको हम आने वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे, जैसे shrink wrap, scroll direction, physics, ये सब क्या होती है। तो इस वीडियो को अगर हम रैप अप करें कि List view builder हम कब यूज़ करते हैं, जब हमें एक ही चीज़ की मल्टीपल कॉपीज चाहिए होती हैं तब हम List view builder use करते हैं। और List view हम कब यूज़ करते हैं, जब हमें मल्टीपल widget शो करने होते हैं पर उनकी हाइट जो होती है वो हमारे टोटल स्क्रीन साइज से ज़्यादा होती है। या तो हम single child scroll view plus column को मिक्स करके वो इफेक्ट अपना बनाएं, या तो हम डायरेक्ट List view का यूज़ करके वो इफेक्ट बनाएं। तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।